तो दोस्तों आप सबका स्वागत है मेरे YouTube चैनल पर। यहाँ पे मैं बात करूंगा भाई जो iOS का 17.4 का जो अपडेट आया है वो अपडेट करना आपको ज़रूरी है कि नहीं वो मैं बताऊंगा, क्योंकि काफ़ी लोग जानना चाहते हैं कि भाई iOS 17.4 पे अपडेट करने के बाद Green Line Issue फेस करना पड़ेगा कि नहीं, या फिर जो कैमरा है उसकी क्वालिटी कहीं घट ना जाए। मतलब काफ़ी लोग का खुद का डाउट रहता है, वो सब पूछना चाहते हैं। और मैं एक इंपॉर्टेंट बात बताना चाहता हूँ, जितने भी iPhone 13 यूजर्स हैं उनमें से कुछ यूजर्स ने मुझे यहाँ पे कंप्लेंट किया है कि iPhone 13 के ऊपर यहाँ पे जैसे ही हम लोग iOS 17.4 का अपडेट किए वैसे ही हमको यहाँ पे Green Line Issue फेस करना पड़ रहा है iOS 17.4 अपडेट करने के बाद ही। ठीक है, तो जितने भी लोग iOS यहाँ पे 17.4 अपडेट कर लेते हैं अपने iPhone 13 में, अगर आपको भी ऐसा कुछ प्रॉब्लम फेस होता है ना कमेंट सेक्शन में ज़रूर बता देना, क्योंकि ऐसी कंप्लेंट मेरे पास तीन आ चुकी है अभी, इसलिए मैं वीडियो बना रहा हूँ। और वीडियो आपके सबके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट भी होने वाला है, क्योंकि भाई आपको जानना पड़ेगा अपडेट करने के बाद क्या कुछ यहाँ पे चेंजेस होंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हो। जितने लोग चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर लेना। तो सबसे पहले बात करें भाई iOS 17.4 अपडेट का, तो यहाँ पे जो iOS 17.4 का अपडेट है उसमें कुछ फीचर है, जैसे कि यहाँ पे iPhone के जितने भी एप्लीकेशन होते हैं, जैसे कि Apple का म्यूजिक हो गया, Apple का आई मैसेज हो गया, Apple का फ़ोन डायलर मैसेज हो गया, या फिर Apple के जो सेटिंग एप्लीकेशन हो गया, उसमें कुछ यहाँ पे चेंजेस किए गए हैं। बट मैं बताऊँ तो भाई मेरा पर्सनल ओपिनियन बात करूँ तो यहाँ पे जितने भी पुराने iPhone यूजर्स हो, जैसे कि iPhone 11 हो गया, iPhone 12 हो गया, उनको ये अपडेट करने की कोई यहाँ पे खास ज़रूरत नहीं है। और मैं ऐसा इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि अभी जो मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ वो है iPhone 11 पे। अब इस फोन पे देखना, यहाँ पे मैं जो वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ वो है टेन एटी पे थर्टी एफ पी एस पे वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ। अब आप लोग सोचेंगे तो भाई वीडियो रिकॉर्डिंग से वीडियो से क्या मतलब है, तो मैं बताऊँ तो मेरा जो कैमरा की क्वालिटी है वो थोड़ा बहुत यहाँ पे डिग्रेड हुआ है ऐसा मुझे लग रहा है, क्योंकि टेन एटी पे सिक्सटी एफ पी एस पे पहले जो वीडियो है काफ़ी अच्छा रिकॉर्ड होता था, लेकिन अभी जैसे मैं टेन एटी पे सिक्सटी एफ पी एस पे वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ यहाँ पे ओवर हीटिंग की वार्निंग आ जा रही है। और मेरे एरिया में, हाँ मेरे एरिया में टेम्परेचर ज़्यादा तो है, बट ये वार्निंग ना कल परसों मैंने वीडियो रिकॉर्ड किया था तब तो नहीं आया, लेकिन आज आ रहा है। और मैंने धूप में रिकॉर्ड किया था तब नहीं आया, लेकिन अभी मैं देखो रूम के अंदर बैठा हूँ, यहाँ पे जो टेम्परेचर है वो होगा कुछ 28 डिग्री या फिर 26 डिग्री ऐसा कुछ टेम्परेचर होगा। और इस टेम्परेचर में यहाँ पे सामने में फ़ैन भी चल रहा है फ़ोन के सामने, फिर भी ये ओवर हीट कर रहा था। यानी कि थाउजेंड एटी पे सिक्सटी एफ पी एस के जैसे मैं रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ तो भाई काफ़ी ओवर हीट करने लग जा रहा है। उसके बाद से यहाँ पे रिकॉर्डिंग स्टॉप हो जा रही है, जिस कारण से मुझे यहाँ पे टेन एटी पे थर्टी एफ पी एस पे वीडियो रिकॉर्ड करना पड़ रहा है iPhone 11 से। तो मैं बताऊँ तो भाई मत करो अपडेट, क्योंकि ये अपडेट करने के बाद मेरा कैमरा की क्वालिटी लग रही है भाई बेकार हो ही गई है, रिकॉर्ड नहीं कर पा रहा सिक्सटी एफ पी एस में उतना बढ़िया से। और जितने भी लोग यहाँ पे iPhone 11 के यूजर्स हो खासकर भाई अपडेट ना करो, क्योंकि हमारा जो फ़ोन है हमारे लिए तो नया ही होगा, लेकिन जितना भी हम लोग इसको चला ले भाई काफ़ी पुराना होने वाला है फ़ोन। iPhone 12 की बात की जाए तो भाई iPhone 12 के अंदर भी सेम ही है, यानी कि iPhone 12 के अंदर भी अपडेट करने पर कुछ ऐसा खास फीचर आपको यहाँ पे देखने के लिए नहीं मिलेगा। जितने फीचर अभी है उतने ही है, बस कुछ मॉडिफिकेशन बताया, जैसे कि Apple के खुद के एप्लीकेशन में फ़ोन एप्लीकेशन, आई मैसेजेस या फिर सेटिंग एप्लीकेशन या फिर यहाँ पे म्यूजिक एप्लीकेशन के अंदर यहाँ पे कुछ कुछ मॉडिफिकेशन दिया गया है, बाकी सब कुछ यहाँ पे सेम है। तो iPhone 12 यूजर्स को भी यहाँ पे अपडेट करने की कोई ज़रूरत नहीं है। और iPhone 13 यूजर्स की बात करें, जैसे मैंने स्टार्टिंग में बताया, यहाँ पे iPhone 13 यूजर्स कुछ लोगों ने कंप्लेंट किया कि उनके फ़ोन में यहाँ पे ग्रीन लाइन इशू फेस करना पड़ रहा है। तो मैं बता दूं भाई, जितने भी लोग iPhone 13 के यूजर्स हो, पहले भी आप लोगों के यहाँ पे ग्रीन लाइन इशू फेस करना पड़ा था। और मैं बताऊँ तो भाई अपडेट ना ही करो तो ठीक है। अभी अब सारे फ़ोन के लिए अपडेट ना करने के लिए नहीं बोल रहा मैं, कुछ फ़ोनों के लिए मैं बोल रहा हूँ कि भाई अपडेट ना करो तो ठीक है, लेकिन ज़्यादातर फ़ोन को आप अपडेट कर सकते हो। ये टोटली आपके ऊपर डिपेंड करता है। जैसे कि मैंने एग्जांपल बता दिया, मेरा रिकॉर्डिंग यहाँ पे स्टॉप हो जा रहा है, यहाँ पे ओवर हीटिंग का वार्निंग आके, बट अगर आप करके देखना चाहते हो अपने iphone में तो आप कर सकते हो, यहाँ पे कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर आपके फ़ोन यहाँ पे वारंटी के अंदर है और आपने कभी रिपेयर नहीं करवाया अपना फ़ोन, या फिर आपका स्क्रीन या फिर कोई डैमेज नहीं है आपका फ़ोन का, तो आप यहाँ पे जरूर अपडेट कर लो। और कुछ खराबी आती है तो Apple के सेंटर पे जाकर रिपेयर करवा लो। बट जितने भी लोग यहाँ पे रिस्क नहीं लेना चाहते तो भाई अपडेट मत करना 17.4 पे iPhone 13 यूजर्स। तो काफ़ी लोग iPhone 13 जो यूज़ कर रहे हैं भाई, काफ़ी लोगों ने मुझे बोला कि भाई मेरा फ़ोन में ऐसा हो रहा है कि आपके फ़ोन में हो रहा है कि नहीं। तो मेरे पास अभी iPhone 11 है, मेरे दोस्त के पास 13 है। अगर वो अपडेट कर लेता है तो मैं ज़रूर आपको दिखाऊंगा अपडेट करने के बाद कि क्या हालत है उसका फ़ोन का। और बात करें भाई iPhone 14 और 15 की, तो जितने भी 14 और 15 के यूजर्स हो आप यहाँ पे अपडेट कर सकते हो अपना iphone को, क्योंकि जितने भी लोग 14 और 15 लिए होंगे उनका वारंटी अभी भी होगा, तो आप यहाँ पे अपडेट कर सकते हो। 15 वाले कर सकते हैं क्योंकि उनका फुल्ली वारंटी में होगा। 14 वाले आप, आप भी देख सकते हो। मतलब 14 और 15 के अंदर मैंने ये भी नोटिस किया कि यहाँ पे जैसे सेटिंग एप्लीकेशन में जाते हो तो बैटरी हेल्थ के अंदर भाई कुछ नए फीचर्स यहाँ पे ऐड हुए हैं। तो iPhone 15 और 14 वाले आप अपडेट कर सकते हो, लेकिन जो 11 यूजर है यानी कि iphone जो 11 यूज़ करते हैं भाई उनको इतना इंपॉर्टेंट नहीं है अपडेट करना, मतलब अपडेट करके कोई फ़ायदा ही नहीं है iPhone 11 12 के लिए। तो iPhone 11 12 इससे दूर ही रहे तो ठीक है, सीधा iPhone, अ, iOS 18 का अपडेट हम लोग कर लेंगे, वही ठीक रहेगा, क्योंकि iOS 18 लास्ट अपडेट होने वाला है और iOS 18 11 के लिए वही ठीक रहेगा। उसके बाद iPhone 12 का भी देखा जाएगा। सारे iPhone के जो अपडेट वाले वीडियो मैं अपने चैनल पर लाता रहूंगा। अगर आपको ऐसे ही वीडियो देखना में, अ, काफ़ी इंटरेस्टेड है तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर सकते हो। और जितने भी लोग यहाँ पे iPhone 13 के अंदर ग्रीन लाइन इशू फेस कर रहे हो तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बता देना। और जितने भी लोग अभी, अभी आपने अपना iPhone अपडेट किया है 17.4 पे, तो क्या क्या आपने प्रॉब्लम देखी है या फिर क्या क्या अच्छी बातें देखी है वो भी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बता देना। तो फिर मिलते हैं एक और के साथ, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।